ग्लोबल मार्केट स्टेबल है। मेरे लिए तो अच्छी ही है लेकिन बोलने के लिए स्टेबल है। <laughs> अच्छे इसलिए कि डाउ उतना ही घटा है जितना घटना चाहिए था उससे कम ही घटा है।
जी।
रिकवरी अच्छी हुई है। डाउ फ्यूचर हल्के फुल्के नीचे पचास पॉइंट मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मुझे है ना डाउ दो सौ तीन सौ नीचे नहीं होना चाहिए बस उतना इतने में मुझे चलेगा। दूसरा ये कि कच्चा तेल अठहत्तर डॉलर के आसपास आ गया very good thank you very much trend कमजोरी का है। नो डाउट अब पचहत्तर बहत्तर की रेंज में आके बड़ा सपोर्ट लेता वहाँ पहुँचा आ जाए सपोर्ट ले ले हमें क्या फर्क पड़ता है? आए तो सही नीचे थोड़ा और नीचे आके सपोर्ट ले। सो कच्चा तेल ठीक है। FIIs और लोकल फंड। अच्छा अच्छा एक चीज तो बोला ही नहीं मैंने आपको। अरे भाई साहब हम एफ I F I के गुणगान गाते हैं। कल तो पहली बार मजेदार एक चीज दिखी है।
अरे हाँ बहुत बढ़िया।
अरे लोकल फंड्स को जो FOMO हुआ है fear of missing out FOMO मतलब हमारे दर्शकों को आसान आसान भाषा में समझो। FOMO मतलब ऐसा कि है ना आ, ये सब तो आगे निकल गया मैं पीछे रह गया। वो वाली जो भावना होती है ना कि जब आप रेस लगा रहे हो सात आठ लोग और पता चला कि ये सब आगे निकल मैं आठवें नंबर पे चल रहा हूँ हीट में सबसे पीछे इसको कहते हैं FOMO.
मैं पीछे
ये अंग्रेजों का इजाद किया हुआ शब्द है सुनने में बड़ा अच्छा लगता है। FOMO fear of missing out मतलब मेरी ट्रेन छूट गई पूरी तेजी होगी मैं तो रह गया। तो ट्रेन छूट गई तो पकड़ में नहीं आएगी।
करेक्ट।
रेस कर रहे हो तो थोड़ा और जोर लगोगे लेकिन मार्केट में क्या करोगे? खरीदना रह गया तो फिर क्या? मैं तो अभी ले लूंगा कोई बात नहीं तब नहीं ले पाए। तो वो फियर ऑफ मिसिंग आउट के चक्कर में Panic Buying होती है। आपने हर बार पैनिक सेलिंग सुनी होगी Panic Buying भी होती है कि भाई मैं ले नहीं पाया मुझे लेना ही पड़ेगा। दो वजह से एक मेरे को अब भरोसा आ गया कि इलेक्शन के नतीजे ये होंगे अगले पाँच साल का मैंडेट है ये है वो है जो जो जो, जो भी है कहानी है उस हिसाब से लूंगा। ये तो अगर आप एक इंडिविजुअल इन्वेस्टर हैं एक प्रोप्राइटरी इन्वेस्टर बड़े हैं तो आपको ये सोचना। लेकिन अगर मैं एक फंड मैनेजर हूं और मैं तो कैश दबा के बैठा था थोड़ा कि चलो कोई बात नहीं दस परसेंट कैश रखता हूं इलेक्शन के बाद मार्केट घटेगा तो वहां लूंगा।
एग्जैक्टली।
अरे भाई साहब आप जवाब क्या दोगे इन्वेस्टर को कि भाई तेरे को तो पैसा इसलिए दिया था तू लगा अगर तू कैश लेके बैठा तो कैश तो मैं अपने बैंक में भी रख सकता हूं।
अब क्या करोगे? हम्म।
और अंडर परफॉर्मेंस जो आती है ना एक दिन की है ये कल जिस लोगों जिन लोगों ने कल कैश रखा होगा तो कैश अगर आपका समझो फंड में दस परसेंट कैश है फॉर एग्जाम्पल हालांकि आजकल कम रखते हैं लोग लेकिन अगर दस परसेंट कैश है तो आपकी अंडर परफॉर्मेंस कितनी होगी कल? फिर आप जवाब क्या दोगे इन्वेस्टर को? सो, इसलिए फिर क्या आपको लगता है कि यार ले लेने में समझदारी है? तो ये FOMO लोकल फंड का भी चार हजार आठ सौ करोड़ की खरीदारी एफ आई से दुगुनी दिख रही है।
दोगुनी। ये एक्चुअली मैं सोचा था डेटा की बात करेंगे पूछूंगा, ये बहुत बड़ा एक्शन आया कल डोमेस्टिक फंड्स का।
बहुत बड़ा है। और लोकल एफ आई की भी दो हजार पचहत्तर करोड़ की खरीदारी है लेकिन उसमें उसमें पच्चीस सौ सड़सठ करोड़ की कैम्प्स की डिलीवरी है।
कैम्प्स की डील है।
ठीक है नो डाउट खरीदारी में भी वापस थोड़े FIIs हैं लोकल फंड भी दो हजार करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स बत्तीस सौ पचास करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स, हे भगवान, मतलब पूरा खजाना ही खोल दिया है। लो, मतलब ये, ये हाल है एक दिन का।
आओ चलो,
एक दिन इतना खरीदा है, रोज नहीं खरीदेंगे, लेकिन डायरेक्शन क्लियर है, अब खरीदेंगे। और ये खरीदेंगे तो पैसा लार्ज कैप में भी आएगा, मिड कैप स्मॉल कैप भी आएगा। मैं तो हमेशा बोलता हूँ, मैं तो मिड कैप स्मॉल कैप की बड़ी वो आ, क्या कहना चाहिए कि फेवर करता हूँ, उनका पक्ष लेता हूँ, उधर खड़ा रहता हूँ, क्योंकि हमारे दर्शक तो वहीं पे वहीं पैसा लगाते हैं। लेकिन हम तो बहुत बड़ा दिल रखते हैं, लार्ज कैप चले हमें तो बहुत खुशी है, लार्ज कैप के चलने तो हम तो अपना अपना मूड अपने आप ही ठीक कर लेते हैं। वैसे तो हमारा तो ठीक ही है, वो चले तो और अच्छा हो जाता है। सो कल के डेटा बहुत तगड़े हैं। तो आई कच्चे तेल में कमजोरी का ट्रेंड है, FIIs घरेलू फंड दोनों की दमदार खरीदारी है। तीसरा बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी के साथ चलना है, सिंपल दिमाग लगाना नहीं है। लार्ज मिड cap small cap सब जगह तेजी का ट्रेंड रहेगा और बैंक्स नई तेजी के लिए तैयार है, जो आज की स्ट्रेटेजी में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था।
गॉट इट सर. चलिए, तो अच्छा एक्शन है। सेटअप संकेत क्या कह रहे हैं सर?
संकेत ओके, संकेत सब बढ़िया ही है दीप, एक्सेप्ट एक एफएनओ।
बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है,
एफएनओ के संकेत हल्के से कोशिश बनते हुए दिख रहे हैं दीप, और उसकी वजह मैं आपको अभी से ही बता दूं, बैंक निफ्टी का पुट कॉल रेशियो 1.66 है, थोड़ा हायर साइड पर है, अलर्ट रहने की जरूरत है। निफ्टी का put call ratio higher side पर 1.4 है, वो इतना नहीं, लेकिन बैंक निफ्टी ओवरबॉट की तरफ है थोड़ा सा, सो हो सकता है बैंक निफ्टी एक बार हल्का सा इस ओवरबॉट होने की वजह से चांस दे, एक चांस है और उस चांस में खरीदना है। ओवरबॉट होने की वजह से एक चांस दे सकता है, और वो अगर आज गैप से पहले खुल गए तो एक बार प्रॉफिट बुकिंग आएगी, उसमें लेना है। गैप से नहीं खुले और पहले ही नीचे आ जाए तो उसमें लेना है। सो आपको लेने का एक मौका बैंक निफ्टी देगा। निफ्टी भी थोड़ा हायर साइड पे ही है, 1.4 का पुट कॉल रेशियो कम नहीं होता, आ, लेकिन क्या है कि मैं दे देता, लेकिन पोजीशन बहुत ज़्यादा अभी भी नहीं है दीप, अभी भी ज़्यादा पोजीशन नहीं है।
थोड़ा ज़्यादा
हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट निफ्टी में क्या है, बीस पाँच सौ का पुट कितना, पचहत्तर लाख शेयर, कौन सा ज़्यादा है? लाइफ हाई पे मार्केट है।
लाइफ है मार्केट।
बैंक निफ्टी पैंतीस लाख शेयर, कौन सा ज़्यादा है? सो ज़्यादा नहीं है लेकिन है, वो ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर? आइए।